खरगोन जिले के ग्राम रस्वा और सिंगून के बीच एक नीजी यात्री बस पलटने से छे लोग घायल हो गए जिन है उपचार के लिए जीला चिकिसाले लाया गया मलतार से धुल कोट भाया सिंगून बलक वाड़ा लाइन पर चलने वाली पाटिदार बस ग्राम रस्वा और सिंगून के बीच तेज रफतार से बस असंतुलित होकर रोड से नीचे उतर कर पल्टी खा गई जिसमें 25 सवारी बेठे हुए थे लगबग 6 लोगों को अधिक चोट लगने से इलाज के लिए जीला चिकतसाले लाया गया है जहां उनका उपचर किया जा रहा है बताया जा रहा है कि बस पलटने के बाद ड्राइवर, क्लीनर और कंडक्टर बस छोड़कर भाग निकले कसरावत से अकिल खान की रिपोर्ट कर दो ठोका गए और कम लगा है कुछ पोर्ट यह सिंगुन से आ रही थी नई, स्करवण से जा रही थी सिंगुन अच्छा जाने में हो गया एक्सीत कर रस्वा के पास हुआ रस्वा और सिंगुन के इस भीट दगर खेड़ी कहां यहा रहा थी आप जा रहा थी ऐसे कहां जा रहा हा रही है दगर खेड़ी आए कहा रहा थी पल्ती कहां पर खाई? कहां पर? खन रहाँ है? चार्ण रहै गाहाँ सिंगुल सिंगुन में? कहां रहै हो आप? आप देख रहे हैं हमारा केनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें